क्या दोस्तों आपको पता है ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020 की सह मेजबानी कौन करेगा? मुंबई में आयुर्वेदिक कीमो किट का लोकार्पण किसने किया है? आईपीएल में सबसे तेज शतक लगाने वाले दूसरे भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं? ऐसे ही बड़ी तेरह खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 29 सितंबर का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। यह वीडियो लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी चैनल GK 2020 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हाल ही में विश्व हृदय दिवस कब मनाया गया? वर्ल्ड हार्ट डे प्रतिवर्ष मनाया जाता है 29 सितंबर को, और आज ही 29 सितंबर है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 29 सितंबर। और जब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन आता है तो कब से मनाया जाता है, यह दिवस की थीम क्या रखी गई है, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो इस दिन के बारे में मैं आपको डिटेल में बताना चाहूंगा। पहले तो याद रख लो, 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाता है। और विश्व हृदय दिवस मनाने की शुरुआत कब की गई थी? सन 2000 में। और इसकी शुरुआत के समय यह तय किया गया था कि हर साल सितंबर माह के अंतिम रविवार को विश्व हृदय दिवस मनाया जाएगा। यानी कि 2000 में जब शुरुआत की गई तब तय किया गया था कि सितंबर के अंतिम रविवार को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाएगा। लेकिन 2014 में कुछ बदलाव किया गया, लेकिन 2014 में इसके लिए एक तारीख निर्धारित कर दी गई जो 29 सितंबर थी। और तभी से यानी कि 2014 से प्रतिवर्ष 29 सितंबर को विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है। और यूं मान लीजिए कि भारत में और समूचे विश्व में यह जो हृदय की बीमारी है इनसे बहुत से लोगों की मौत होती है। तकरीबन कुल होने वाली मौतों में 29%। और जब 29 सितंबर को विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है तो यह दिवस वार्षिक रूप से हृदय रोग और स्ट्रोक संबंधित सभी हृदय रोगों के बारे में जागरूकता फैलाने और इनके रोकथाम और नियंत्रण के उपायों का प्रचार प्रसार करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। और विश्व हृदय दिवस 2019 का विषय क्या रखा गया था? 2019 के वर्ल्ड हार्ट डे की थीम रखी गई थी my heart your heart. क्या? My heart your heart 2019 के यह इंपॉर्टेंट डे की थीम रखी गई थी। और वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन के अनुसार हृदय रोग दुनिया भर में मौतों का नंबर एक कारण है। और विश्व हृदय दिवस 2020 के लिए थीम क्या रखी गई है?
वो दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा वर्ल्ड हार्ट डे 2020 की थीम रखी गई है use heart to beat cardiovascular disease. जो 2020 की थीम रखी गई है, एक बार मैं फिर से पढ़ लेता हूं, use heart to beat cardiovascular disease. और यहां आप देख सकते हैं जो थीम रखी गई है उनके बारे में। तो दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं ताकि आपका जो सोचने का नजरिया है वो बदल सके। तो दोस्तों हमारे यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है स्क्रीन पर, बौद्ध धर्म से संबंधित संपर्कों को बढ़ावा देने के लिए भारत किसको डेढ़ करोड़ डॉलर की अनुदान सहायता देगा? हाल ही में भारत और श्रीलंका के प्रधानमंत्री के बीच एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई और इसमें हमारे प्रधानमंत्री ने घोषणा की है कि बौद्ध धर्म से संबंधित संपर्कों को बढ़ावा देने के लिए भारत अपने ही पड़ोसी मुल्क यानी कि नेबरहुड फर्स्ट इसी नीति के तहत श्रीलंका को डेढ़ करोड़ डॉलर की अनुदान सहायता देगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है श्रीलंका। और यहां आप देख सकते हैं दोनों देश को मुखिया बोले तो प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए यह वर्चुअल तरीके से यह कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई। तो देखो भारत और श्रीलंका के बीच वर्चुअल द्विपक्षीय बैठक के बाद संयुक्त बयान जारी किया गया। और जब संयुक्त बयान जारी किया गया तो क्या बयान था? भारत और श्रीलंका आतंकवाद और नशीले पदार्थों की तस्करी से निपटने के लिए सहयोग बढ़ाने पर सहमत हो गए हैं। तो कोई भी देश के बारे में जब इस तरह का द्विपक्षीय समझौता होता है तो बहुत से ऐसे द्विपक्षीय समझौते और दोनों के बीच जो ताल्लुक है, कुछ महत्वपूर्ण संगठन है, तो यहां हमें महत्वपूर्ण संगठन के बारे में भी याद रखना चाहिए कि भारत और श्रीलंका बिम्स्टेक, आईओआरए, सार्क मंचों पर भी घनिष्ठ सहयोग करते हैं। तो यहां बिम्स्टेक, आईओआरए, सार्क इनके बारे में भी मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा। तो यह है बे ऑफ बंगाल, और बे ऑफ बंगाल के अगल बगल में जो देश स्थित है वो है दोस्तों यह बिम्स्टेक देशों का समूह। और एक शब्द आया सार्क। सार्क का पूरा नाम क्या होता है? South Asian Association for Regional Cooperation. और सार्क देशों में आठ देशों का यह समूह शामिल है। और एक शब्द आया आईओआरए, तो इनका मीनिंग क्या होता है? तो जो हमारे हिंद महासागर है इसके अगल बगल में जो देश स्थित है इसे बोलते हैं आईओआरए, यानी कि इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के देशों का जो समूह है।
और दोनों नेता नवीनीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में भी सहयोग बढ़ाने पर सहमत हो गए हैं। और यहां जब टर्म आया है बिम्स्टेक, तो बिम्स्टेक का पूरा नाम क्या होता है? The Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. और I O R A Indian Ocean Rim Association जो इसका पूरा नाम है। और जब यह द्विपक्षीय वार्तालाप हुआ है श्रीलंका देश के साथ, तो श्रीलंका की दो कैपिटल है, एक है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे जो श्रीलंका की एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है, और दूसरी है कोलंबो जो श्रीलंका की कॉमर्शियल कैपिटल है। और श्रीलंका के हाल ही के प्रधानमंत्री बन गए हैं महिंदा राजपक्षे, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? उनके भाई गोटाबया राजपक्षे। और श्रीलंका की करेंसी है श्रीलंकाई रुपया। और भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी समुद्र धुनी, यानी कि यहां पर है वो पार्क स्ट्रीट, और दोनों के बीच का जो अंतर का फासला है वो सिर्फ 31 किलोमीटर का है। क्लियर दोस्तों? तीसरा क्वेश्चन, तमिलनाडु और केरल में कहानी सुनाने की बहुत ही रोचक पद्धति है जिसे क्या कहा जाता है? आपने मन की बात का हमारे प्रधानमंत्री जी का यह उनहत्तरवां आपने एपिसोड देखा होगा, सुना होगा। तो इसमें हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने यह कहानी सुनाने की बहुत ही रोचक जो पद्धति है, खास तौर पर तमिलनाडु और केरल में, और इस पद्धति का जिक्र किया, इसका नाम है विल्लुपाट। क्या दोस्तों? विल्लुपाट। इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी विल्लुपाट। तो देखो, पिछले रविवार को मन की बात का उनहत्तरवां एपिसोड हमने सुना और प्रधानमंत्री ने विल्लुपाट का जिक्र किया। और विल्लुपाट तमिलनाडु में और केरल में एक रोचक तथ्य के साथ जो कहानी सुनाई जाती है इसका एक नाम है। तो विल्लुपाट में कहानी और संगीत का बहुत ही आकर्षक सामंजस्य होता है। और इसी के साथ साथ हमारे प्रधानमंत्री ने एक और भी बात कही, ग्रामीण भारतीय कहानियां को वैशाली व्यवहारे देशपांडे मराठी में लोकप्रिय बना रही है। वैशाली व्यवहारे देशपांडे वो ग्रामीण भारतीयों की जो कहानियां है वो मराठी में लोकप्रिय बना रही है। तो इस महिला का भी जिक्र किया हमारे प्रधानमंत्री जी ने। और आपको याद रखना है मन की बात, जिसका यह 27 सितंबर को एपिसोड रिलीज किया गया, तो यह एपिसोड उनहत्तरवां एपिसोड था। चौथा question, French Open tennis grand slam में दर्शकों की क्षमता प्रतिदिन कितनी कर दी गई है? दोस्तों हाल ही में यह French Open tennis grand slam वो शुरू हो चुका है और कोविड 19 के चलते यह डिसीजन लिया गया है कि जो दर्शक है वो 5000 से घटाकर अब कर दिए गए हैं सिर्फ 1000, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग बना रहे और कोविड 19 का संक्रमण भी न फैले। और इसीलिए यह डिसीजन लिया गया है कि जो दर्शकों की क्षमता है वो प्रतिदिन 1000 कर दी गई है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 1000 और पहले इसकी क्षमता तकरीबन 5000 तक की थी। तो French Open tennis grand slam Paris में शुरू हुआ। कहां पर? पेरिस में। और कोविड महामारी के कारण दर्शकों की क्षमता 5000 से घटाकर 1000 प्रतिदिन कर दी गई है। और फ्रेंच ओपन की बात करें तो फ्रेंच ओपन एक मुख्य टेनिस टूर्नामेंट है और यह वार्षिक टेनिस कैलेंडर में दूसरा ग्रैंड स्लैम है तथा दुनिया का प्रमुख क्ले क्वार्टर टेनिस टूर्नामेंट है। तो यह शब्द आपको याद रखना है, क्ले क्वार्टर पर यह टेनिस टूर्नामेंट खेला जाता है और यह हमारे कैलेंडर का दूसरा ग्रैंड स्लैम है, लेकिन कोविड 19 के चलते इसे देरी से आयोजित किया गया है, वरना यह मई या तो जून में आयोजित किया जाता था। और जब फ्रेंच ओपन की बात करते हैं तो 2019 में पुरुष एकल और महिला एकल का खिताब किसने जीता, वो भी एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो देखो, 9 जून 2019 को संपन्न वर्ष के दूसरे ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन 2019 का पुरुष एकल खिताब रिकॉर्ड 12वीं बार किसने जीत लिया? राफेल नडाल। वो फ्रेंच ओपन जीतने वाले यह खिलाड़ी पिछले साल वह यहां चैंपियन बने थे और 12वीं बार फ्रेंच ओपन जीता है किसने? राफेल नडाल ने। और महिला एकल का खिताब ऑस्ट्रेलिया की एशले बार्टी ने जीतकर इतिहास बना दिया था और तब भी मैंने आपको इसके बारे में बताया था। पांचवा क्वेश्चन, मुंबई में आयुर्वेदिक कीमो किट का लोकार्पण किसने किया? मुंबई में आयुर्वेदिक कीमो किट का लोकार्पण महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने किया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है भगत सिंह कोश्यारी। आप यहां इमेज में देख सकते हैं आयुर्वेदिक कीमो किट का लोकार्पण करते हुए। तो महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने 27 सितंबर को राजभवन मुंबई से आयुर्वेदिक फॉर्मूला युक्त कीमो रिकवरी किट को लॉन्च किया। और कैंसर के लिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट किट। तो देखो, कीमो किट का विकास पुणे के भारतीय संस्कृति दर्शन न्यास के integrated cancer treatment and research centre ने टाटा ट्रस्ट के वित्तीय सहयोग से डेवलप किया है, जिसका लॉन्चिंग किया है भगत सिंह कोश्यारी ने, और वो महाराष्ट्र के राज्यपाल है।
छठा क्वेश्चन, भारत सरकार ने वर्ष 2025 तक जन स्वास्थ्य पर जीडीपी के मौजूदा खर्च को बढ़ाकर कितने प्रतिशत तक ले जाने का लक्ष्य रखा है? कोविड 19 के चलते हमें भी ऐसा लग रहा है कि जीडीपी का जो स्वास्थ्य पर हम खर्च करते हैं वो फिलहाल तो 1.15% के करीब है, लेकिन हमारे स्वास्थ्य मंत्री ने घोषणा की है कि यह 2025 तक जो जन स्वास्थ्य पर जीडीपी का खर्च है वो बढ़ाकर 2.5% तक ले जाया जाएगा और यह लक्ष्य तय किया गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 2.5%। तो देखो, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि सरकार ने वर्ष 2025 तक जन स्वास्थ्य पर कुल खर्च सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के मौजूदा 1.15% से बढ़ाकर 2.5% तक ले जाने के लिए प्रतिबद्ध है। और यह बात कही है हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन ने, जो हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री है। और यहां इसी के साथ साथ 15वें वित्त आयोग के स्वास्थ्य पर उच्च स्तरीय समूह ने भी कहा है कि मौजूदा महामारी को देखते हुए अगले 5 वर्ष के दौरान स्वास्थ्य देखभाल के खर्च में अहम वृद्धि की जानी चाहिए। यानी कि हमारा जो यह 15वां वित्तीय कमीशन है उन्होंने यह बात कही है कि जीडीपी से कुछ अधिक राशि यहां स्वास्थ्य पर खर्च करनी चाहिए। और जब जिक्र किया गया है 15वें वित्त आयोग का, तो हमारे 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। और आयोग के सदस्य कौन कौन है? अजय नारायण झा, डॉक्टर अनूप सिंह, डॉक्टर अशोक लाहिड़ी एवं डॉक्टर रमेश चंद, जो 15वें वित्त आयोग के सदस्य है। और 15वें वित्त आयोग का कार्यकाल 2020 से शुरू होकर 2025 तक का होगा। और प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी। तो यह फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में संपर्क रहित डेबिट कार्ड सुविधा सेफ पे, सेफ पे किसने शुरू की? संपर्क रहित डेबिट कार्ड सुविधा सेफ पे शुरू की है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। तो देखो, सेफ पे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक द्वारा जारी किए गए डेबिट कार्ड का उपयोग करके सुरक्षित भुगतान सक्षम करने के लिए आईडीएफसी फर्स्ट मोबाइल ऐप में नियर फील्ड कम्युनिकेशन तकनीक को लागू करता है। और जब बात करते हैं सेफ पे की, तो सेफ पे के जरिए प्रति लेन देन 2000 रुपये तक का भुगतान किया जा सकता है और इसकी दैनिक सीमा 20,000 रुपये तक की है। और जब इसी बैंक यानी कि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने इसे लॉन्च किया है तो इसके वर्तमान एमडी एंड सीईओ कौन है? यहां आप इमेज में देख सकते हैं, नाम है वी वैद्यनाथन, जो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एमडी एंड सीईओ है। और इस बैंक का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है।
आठवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020 की सह मेजबानी करेंगे? दोस्तों 2020 में यह आयोजित होने वाला ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020 और इसकी सह मेजबानी कौन करेंगे? यह चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और इसका सही आंसर है यूनाइटेड नेशंस और इसके साथ यूनाइटेड किंगडम, बोले तो ब्रिटेन, दोनों इसकी सह मेजबानी करेंगे। और आंसर यहां लिखा है United Nations climate changes conference UK 2020, यानी कि यूनाइटेड नेशंस और यूनाइटेड किंगडम दोनों मिलकर इस समिट की सह मेजबानी करेंगे, यानी कि आंसर है ऑप्शन बी। तो यहां जिक्र किया गया है यूनाइटेड नेशंस संयुक्त राष्ट्र, जिसके वर्तमान महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। और यूनाइटेड किंगडम, इसके वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? कोविड 19 से ठीक हो चुके ऐसे बोरिस जॉनसन यूके के प्रधानमंत्री है। यूनाइटेड नेशंस और यूके ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020 की सह मेजबानी करेंगे। यूके और यूनाइटेड नेशंस 2015 में पेरिस जलवायु समझौते पर हस्ताक्षर करने की पांचवी वर्षगांठ के अवसर पर 12 दिसंबर 2020 को एक वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन का सह आयोजन करने जा रहे हैं। और यहां आप देख सकते हैं, तो यहां हम बात करते हैं यह महत्वपूर्ण क्लाइमेट समिट की। तो यह शिखर सम्मेलन नवंबर 2021 में स्कॉटलैंड के ग्लासगो में आयोजित होने वाले संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कि कॉप 26 के पहले की गति को बढ़ाएगा। तो यह बात आपको याद रखनी है। और अब बात करते हैं दोस्तों यूनाइटेड नेशंस की। तो यूनाइटेड नेशंस का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में स्थित है। न्यूयॉर्क कहां पर? अमेरिका में। और यूनाइटेड नेशंस की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई। और यूके की कैपिटल का नाम क्या है? लंदन। नौवां question, energy efficiency service limited ने किसको अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? EESL, जिसका पूरा नाम है एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड, और इसके नए एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है रजत सूद को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है रजत सूद, और वो बन गए हैं EESL के एमडी। तो याद रखो, एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड, जिसे हिंदी में ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड कहा जाता है, इसके नए एमडी बन गए हैं रजत सूद। लेकिन रजत सूद किसका स्थान लेंगे? एस गोपाल का स्थान लेंगे। और जब बात करते हैं इसी के बारे में, तो एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड का हेडक्वार्टर भारत के कैपिटल नई दिल्ली में स्थित है। और एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? राजीव शर्मा।
दसवां क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय जनता पार्टी का कोषाध्यक्ष किसको बनाया गया है? भारतीय जनता पार्टी का कोषाध्यक्ष बनाया गया है राजेश अग्रवाल को। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है राजेश अग्रवाल। और यह घोषणा की इसने की है तो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने। जगत प्रकाश नड्डा ने आज पार्टी के राष्ट्रीय पदाधिकारियों की नई टीम की घोषणा की, यानी कि पिछले दिन, और 12 राष्ट्रीय उपाध्यक्षों की सूची भी जगत प्रकाश नड्डा ने जारी की है। और कुछ महत्वपूर्ण पदों की बात करें तो कोषाध्यक्ष बनाया गया है राजेश अग्रवाल को, लेकिन पार्टी की युवा शाखा का अध्यक्ष किसको बनाया गया है? तेजस्वी सूर्या को। और पार्टी का मुख्य प्रवक्ता और मीडिया प्रमुख बनाया गया है सांसद अनिल बलूनी को, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में अंतरराष्ट्रीय परमाणु हथियारों का पूर्ण उन्मूलन दिवस कब मनाया गया? अंतरराष्ट्रीय परमाणु हथियारों का पूर्ण उन्मूलन दिवस हाल ही में दोस्तों 26 सितंबर को मनाया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 26 सितंबर। और प्रतिवर्ष 26 सितंबर को अंतरराष्ट्रीय परमाणु हथियारों का पूर्ण उन्मूलन दिवस के रूप में कौन मनाता है? तो यूनाइटेड नेशंस यह महत्वपूर्ण दिवस मनाता है, International Day for Total Elimination of Nuclear Weapons. यानी कि जब यहां हम न्यूक्लियर वेपन्स की बात करते हैं तो परमाणु के मामले में सबसे अधिक हथियार किस देश के पास है, वो भी हमें सोचने के लिए मजबूर करता है। महा महासभा ने न्यूयॉर्क में, यानी कि यूनाइटेड नेशंस की महासभा ने न्यूयॉर्क में 26 सितंबर 2013 को आयोजित परमाणु निरस्त्रीकरण पर महासभा की उच्च स्तरीय बैठक के अनुवर्ती के रूप में दिसंबर 2013 में अंतर्राष्ट्रीय दिवस घोषित किया और तब से यह 26 सितंबर को मनाया जाता है। लेकिन एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा कि Stockholm International Peace Research Institute के मुताबिक परमाणु हथियारों की संख्या के मामले में सबसे ज्यादा परमाणु हथियार किस देश के पास है? रूस देश के पास है। और यह बात कही है Stockholm International Peace Research Institute ने। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में जसवंत सिंह का निधन हो गया, वे कौन थे? जसवंत सिंह वो एक जाने माने पूर्वी केंद्रीय मंत्री थे, पूर्व केंद्रीय मंत्री जसवंत सिंह जिसका हाल ही में निधन हो गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है केंद्रीय मंत्री। तो जसवंत सिंह जो भारतीय जनता पार्टी के एक दिग्गज नेता थे, उनके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। जसवंत सिंह पूर्व केंद्रीय मंत्री थे, वे बयासी वर्ष के थे और छह वर्ष पहले 2014 में उनके सिर में गहरी चोट लगने के बाद वे कोमा में चले गए थे।
और जसवंत सिंह की करियर की बात करें तो जसवंत सिंह भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे और उन्होंने रक्षा, विदेश और वित्त मंत्री के रूप में काम किया है और योजना आयोग के उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं जसवंत सिंह, जिसका हाल ही में निधन हो गया है। तेरहवां क्वेश्चन, आईपीएल में सबसे तेज शतक लगाने वाले भारतीय बल्लेबाजों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर कौन आ गए हैं? दोस्तों आपने यह रोमांचक मुकाबला देखा होगा आईपीएल के इस सीजन में सबसे तेज शतक लगाने वाले एक हमारे भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं जिसका नाम है मयंक अग्रवाल। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है मयंक अग्रवाल, लेकिन दूसरे नंबर के सबसे तेज शतक लगाने वाले बल्लेबाज, तो पहले नंबर पर कौन रहा होगा उनकी भी बात करते हैं। तो देखो आईपीएल 2020 में किंग्स इलेवन पंजाब के सलामी बल्लेबाज मयंक अग्रवाल ने रविवार को शारजाह में अपना पहला आईपीएल शतक जमाया और मयंक अग्रवाल ने सिर्फ 45 गेंदों में राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेलते हुए अपना शतक बनाया, लेकिन बात यह है कि फिर भी वो मैच हार गए। और यह रोमांचक आपने मुकाबला देखा होगा, लेकिन हमें याद रखना है हमारे Examination के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से फैक्ट हमें याद रखने हैं वो मैं आपको बता रहा हूं। यूसुफ पठान ने 2010 में मुंबई इंडियंस के खिलाफ खेलते हुए सिर्फ 37 गेंदों में अपना शतक पूरा किया था और आईपीएल में फास्ट शतक लगाने वाले भारतीय यह बल्लेबाज यूसुफ पठान पहले स्थान पर, और मुरली विजय ने चेन्नई में साल 2010 में राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ 46 गेंद में अपना शतक पूरा किया था। तो आपको यह भी याद रखना है कि तीसरे स्थान पर है यह राजस्थान रॉयल्स मुरली विजय और पहले स्थान पर है यूसुफ पठान और दूसरे स्थान पर है मयंक अग्रवाल। और दोस्तों अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी किसने दी? मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी दी है राजस्थान की सरकार ने, और इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है राजस्थान सरकार। और सही आंसर देने वाले बहुत से सब्सक्राइबर फ्रेंड है, सबका फिर से एक बार दिल से thank you कहना चाहूंगा। और वो कौन-कौन है तो यहां आप देख सकते हैं, मंथन प्रजापति, वो पहली बार हमारे चैनल में जुड़ चुके हैं, आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। अंजलि मंडल, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है, झारखंड जमशेदपुर से बिलोंग करने वाली अंजलि मंडल, आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। रमेश भंडारी, विकास कुमार जल गोविंद चाक, उन्होंने लिखा है कि गुरुजी आपसे माफी मांगना चाहता हूं, पिछले दिनों से वीडियो नहीं देखा है और आपकी कमेंट भी नहीं मिल रही थी, तो विकास कुमार आप कहां थे? ओके कोई बात नहीं, अब आप रेगुलर हमारे साथ ज्वाइंट हो जाइए। चिराग पटेल, और वो पंचमहाल से बिलोंग करते हैं। भरत राठौड़ फ्रॉम गुजरात बीके से, गोहिल योगेश, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर भेजा है हिम्मतनगर।
नगर एसके से। और सांकलिया प्रकाश फ्रॉम बोटाद, आपका भी आंसर सही है। इसी के साथ साथ हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है, वो है जिग्नेश पंचाल, रविंदर चौधरी, हेतल पटेल और शिवानी रानी कश्यप फ्रॉम दिल्ली से। उन्होंने इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में बताया है। Very very thank you. Vishwa Mewada, आपका भी आंसर सही। राजेश कटारा मकवाना, राजेंद्र सिंह, और उन्होंने गुजराती में आंसर लिखा है, बिल्कुल सही आंसर। और भावना रोहित फ्रॉम नडियाद गुजरात से बिलोंग करती है, आपका भी आंसर सही। इसी के साथ साथ हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है, वो है दीपिका मेवाड़ा फ्रॉम मध्य प्रदेश उज्जैन से, मोहम्मद अकरम, और वो उत्तर प्रदेश के शामली से बिलोंग करते हैं और उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। मेनका चौधरी, टोयोटा आला भाई, आरती गजरा और हनी यादव, सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में सुर्खियों में रहा नंदी हिल्स किस राज्य में स्थित है? नंदी हिल्स किस राज्य में स्थित है दोस्तों? और हमारे पूज्य बापू का इस नंदी हिल्स के साथ क्या ताल्लुक है? इसका सही आंसर आपको यहां ढूंढना है और आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। दोस्तों आंसर देना मत भूलिएगा। और दोस्तों तकरीबन साढ़े चार पांच घंटों की कड़ी मेहनत के बाद यह वीडियो बनता है, तो एक लाइक तो बनता ही है। और हमारा कंटेंट और क्वालिटी आपको सुपर से भी ऊपर लगता है तो आपके दोस्तों तक इस वीडियो की लिंक पहुंचनी चाहिए, क्योंकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। तो चलिए दोस्तों एक छोटी सी उम्मीद के साथ आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।